जय हो गणेश जी महाराज की। दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे YouTube channel Saroj Astro में। आज हम जानने वाले हैं कि सपने में छोटा चूहा देखना कैसा होता है या सपने में विशाल चूहा देखना कैसा होता है। आप अपने सपने में किसी छोटे से चूहे को देखते हैं तो ये सपना आपके लिए सलाह का काम करता है। ये सपना बताता है कि आप आने वाले दिनों में किसी बहुत बड़े अहंकार के शिकार होने वाले हैं, जिसके चलते आपको बहुत बड़ा नुकसान होगा और जो भी आपके करीबी है कुछ ही दिनों में सब दूर हो जाएंगे। अगर आप इस सपने के नकारात्मक प्रभाव से बचना चाहते हैं तो आपको अपना अहंकार त्याग कर विनम्र बनना पड़ेगा, जिससे आपके रिश्ते नाते बचे रहेंगे। अब बात करते हैं सपने में विशाल चूहा देखना क्या संकेत देता है। दोस्तों, आप सपने में देखते हैं कि एक बहुत बड़ा चूहा आपकी तरफ आ रहा है तो ये सपना आपके लिए अशुभ संकेत देता है। ये सपना बताता है कि आने वाले दिनों में आप छोटी छोटी समस्याओं से निपटने में असफल रहेंगे। आप जितनी ज्यादा समस्याओं का इलाज करते जाएंगे वो और ज्यादा बढ़ती जाएगी। इस सपने के बाद आप छोटे छोटे मुद्दों का जायजा लें और साथ में उन मुसीबतों का जायजा लें, फिर इन मुद्दों को निपटाने के लिए लोगों से मार्गदर्शन लेकर उस समस्या और मुद्दों से निपटें। अब बात करते हैं सपने में चुहिया के बच्चे देखना कैसा होता है। दोस्तों, अगर सपने में आपको चुहिया के बच्चे दिखाई देते हैं तो ये सपना आपके लिए शुभ संकेत माना जाता है। ये सपना इस बात का संकेत देता है कि आने वाले दिनों में आपके घर में कोई नन्हा सा मेहमान आने वाला है। अगर सपना देखने वाला इंसान बूढ़ा है तो इसका अर्थ है कि जल्द ही आप नन्हे बच्चों के साथ खेलोगे और उनको अपनी गोद में खिलाओगे। दोस्तों, आज की हमारी वीडियो आपको कैसी लगी हमें कमेंट करके बताएं। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी तो इस वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल Saroj Astro को सब्सक्राइब करें। तो दोस्तों, मिलते हैं अगली वीडियो में एक नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए जय श्री राम, जय हनुमान।